नमस्कार दोस्तों, मैं Nitin आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं बहुत दिनों बाद आया हूं, बहुत दिनों बाद मैंने वीडियो बनाया है और जिससे कुछ लोग मुझसे नाराज़ होंगे, जिनसे मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन सिचुएशन ही कुछ ऐसी थी, कुछ ऐसी परिस्थितियां थीं कि वीडियो बनाना भी उचित नहीं था। क्योंकि मेरे पुराने कुछ वीडियोस कंट्रोवर्सल थे, कुछ वीडियोस से मैंने कुछ खुलासे किए थे जिनके कारण मेरे ऊपर केस भी हुए, मेरे ऊपर कार्रवाई करने की कोशिश की गई, मानहानि का जो है दावा किया गया वगैरह वगैरह, और कुछ कामों में फंस गया, तो मैंने वीडियो बनाना ठीक नहीं समझा कुछ दिनों तक। लेकिन आप जानते हैं कि आपका दोस्त रुक नहीं सकता, ज़्यादा समय तक उसे नहीं रोका जा सकता। आज ही कुछ ऐसा हुआ, आज एक वीडियो मैंने यूट्यूब पे देखा, तो उस वीडियो को देखने के बाद मैंने उसका जवाब देने के लिए, उसकी सच्चाई उजागर करने के लिए और उससे फैल रहे भ्रम को दूर करने के लिए वीडियो बनाना उचित समझा। हम बात कर रहे हैं Dr Zakir Naik. ये किस चीज़ का डॉक्टर है भगोड़ा वो तो नहीं पता, लेकिन Dr Zakir Naik इसका चैनल है जिसमें 2.38 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। मतलब एक आतंकी, एक आतंकी सपोर्टर, एक जो है देश से, भारत से भागा हुआ भगोड़ा, उसके 2.38 मिलियन सब्सक्राइबर्स होते हैं। और आपके दोस्त Nitin Uploader जो कि देशभक्त है, उसके महज चालीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं। मुझे ऐसा लगता था कि देशभक्तों को लोग सर आंखों पे बैठालते हैं, उन्हें पूछते हैं, उन्हें वाहवाही करते हैं, उनकी पीठ थपथपाते हैं, और ऐसा मुझे कुछ एक्सपीरियंस तो नहीं मिला, लेकिन फिर भी मैं अपनी देशभक्ति जो है कायम रखूँगा। जिस प्रकार से इन आतंकियों ने अपनी आतंकी गतिविधियां कायम रखी हुई हैं, मैं भी अपनी देशभक्त गतिविधियां कायम रख रहा हूं और रखूंगा। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एक वीडियो की। आज है 21 जनवरी 2021 और कल था 20 जनवरी 2021 को एक वीडियो Dr Zakir Naik ने अपने यूट्यूब चैनल पे जारी किया। वीडियो का टाइटल था every child is born as a Muslim, doctor Zakir Naik. आप देख सकते हो ये उसका वीडियो है और इसको मैं थोड़ा सा आपको सुना भी देता हूँ।
Islam comes from the root word salam, which means peace. It's also derived from the Arabic word silm, which means to submit your will to Allah subhanahu wa ta'ala. So Islam means peace.
तो ये आपने देखा, ये एक वीडियो है और इसका टाइटल है every child is a born as a Muslim. तो यहाँ पर ये जो भ्रम फैलाया जा रहा है Zakir Naik के द्वारा कि हर बच्चा, हर बच्चा मतलब इस दुनिया की आबादी जो है, इस दुनिया की आबादी आठ से नौ, आठ से नौ अरब के आसपास है। तो एवरी चाइल्ड, हर बच्चा जो कि पैदा होता है वो ऐसा मुस्लिम पैदा होता है, ऐसा मुस्लिम। अब आप सोच के बताइए, हालांकि कुछ लोग पहले ही कटाक्ष दे देंगे कि यार पैदा तो पूरे में होता है, बाद में काट दिया जाता है। तो खैर वो सब बातें मैं नहीं करूँगा क्योंकि अपना एक लेवल है, अपन एक लेवल साइंस History की बात करेंगे। हालांकि History की बात करना भी उचित नहीं है क्योंकि जिसकी History जो है 570 ईस्वी से चालू होती है वो 570 ईस्वी के पहले जाते ही नहीं। लेकिन भाई हम तो जाएंगे क्योंकि हमें तो हिस्टोरिकल प्रूफ्स की बात करनी है, हमें तो कार्बन डेटिंग की बात करनी है। तो यहाँ पर जो कि Dr Zakir Naik ने कहा कि हर बच्चा जो है वो मुसलमान ही पैदा होता है, बाद में उसके माता पिता, शिक्षक, गुरु, आसपास के लोग उसका माइंड वॉश कर देते हैं तो वो सच्चाई की राह से भटक जाता है और सच्चाई की राह से भटकने के बाद वो इस्लाम से बाहर हो जाता है और अगर वो दोबारा बनता है तो उसे सच में घर वापसी कहा जाता है। तो ये सब कहना था Zakir Naik का। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि आ, चलो मैं नाम क्या है कि रिस्पेक्टेड भी ले लेता हूँ, रिस्पेक्टेड भी चलो मैं ले लेता हूँ क्योंकि मैं किसी का अपमान नहीं करना चाहता। मैं किसी भी धर्मगुरु, किसी प्रोफेसर, किसी डॉक्टर, किसी साइंटिस्ट, किसी टेररिस्ट और किसी धर्म का मजाक या उपहास नहीं उड़ाना चाहता। तो मैं इसीलिए मैं रिस्पेक्टेड करके मैं शुरुआत करूँगा। तो जो रिस्पेक्टेड प्रॉफिट मोहम्मद जी थे, उनका जन्म 570 ईस्वी में हुआ था, 570 ईस्वी में। मृत्यु 632 ईस्वी में हुई थी। भारत में पहली मस्जिद केरल के पेरुमल में 627 ईस्वी में बनी थी। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ बता दूं 570 ईस्वी में भारत में गुप्त डायनेस्टी का राज होता था। गुप्त डायनेस्टी, गुप्त डायनेस्टी और हर्षवर्धन, उसके बाद हर्षवर्धन का राज हुआ करता था। तो यहाँ पर जो है गुप्ता डायनेस्टी के पहले जो है कनिष्क राज किया करता था और उसके पहले बहत्तर एडी में सम्राट विक्रमादित्य का राज हुआ करता था। ये सब हिंदू थे, ये सब हिंदू थे। उसके पहले भी अगर हम चले जाएं तो उसके पहले मतलब प्रॉफिट के पहले, प्रॉफिट के I think 500 साल पहले सम्राट विक्रमादित्य उज्जैन के राजा थे और जो कि पूरे भारत और आधी दुनिया के राजा कहे जाते हैं। उनके भी 500 साल पहले, 500 साल पहले, 600 साल पहले अशोका हुए। अशोका जो है वो दो सौ इक्यावन बीसी में हुए, दो सौ इक्यावन बीसी में वो सम्राट थे। और उनसे भी डेढ़ सौ साल पहले, लगभग लगभग डेढ़ सौ साल पहले, सवा तीन सौ बीसी के आसपास चंद्रगुप्त मौर्य हुए, चाणक्य हुए। ये सब हिंदू थे, ये सब हिंदू थे। अब मुझे आप एक बात बता दीजिएगा, 570 ईस्वी के पहले के एक भी मुझे मुस्लिम राजा या सुल्तान का नाम बता दीजिए, मैं दो लाख रुपए इनाम दूंगा। दो लाख रुपए, मैं दो करोड़ भी बोल सकता था, दस करोड़ भी बोल सकता था, दस लाख भी बोल सकता था, लेकिन मेरी औकात दो लाख इनाम देने की है। मेरी जो औकात है, जो मेरी हैसियत है, वो दो लाख इनाम देने की है। तो मैं दो लाख रुपए इनाम दूंगा उस इंसान को जो मुझे रिस्पेक्टेड प्रॉफिट जी के पहले, मतलब उनका जब जन्म हुआ था पाँच सौ सत्तर ईस्वी में, उसके पहले के किसी मुस्लिम शासक सुल्तान का नाम बता दे। कोई भी नहीं था, कोई भी नहीं था। लेकिन मैं अनगिनत हिंदू राजाओं का नाम बता दूंगा, मैं अनगिनत जो है वो क्रिश्चियंस राजाओं का नाम बता दूंगा, किंग्स का नाम बता दूंगा, डेविड और ये और वो बहुत सारे ऐसे थे शासक, किंग्स, राजा, महाराजा, सम्राट, लेकिन एक भी मुस्लिम शासक नहीं था। और फिर उसके बाद जो है ये सिलसिला जारी रहा। और मैंने आपको बता दिया है कि भारत में छह सौ सत्ताईस ईस्वी में केरल के पेरुमल में पहली मस्जिद बनी थी। सात सौ बारह ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने पहला इस्लामिक इन्वेशन आक्रमण भारत में किया था। तो ये सब चीज़ें हैं दोस्तों। और यूरोप में पहला इस्लामिक आक्रमण जो है वो लगभग लगभग ग्यारहवीं सदी में हुआ था। ग्यारहवीं सदी में सलाउद्दीन सलाउद्दीन ने वहाँ पे चढ़ाई की थी और पूरे जो है फिर वेटिकन सिटी के आह्वान पे पूरे किंग्स यूरोप के एक हो गए थे। और फिर उन लोगों ने जो है लॉयन द ब्रेव हार्ट, एक किंग था, राजा था ब्रिटेन का, लॉयन द ब्रेव हार्ट के नेतृत्व में उन लोगों ने लड़ाई लड़ी थी और उन्हें यूरोप में घुसने से रोका था, उन्हें मतलब मुस्लिम इन्वेडर्स को, सलाउद्दीन को। तो यहाँ पर ये सब History की बातें हैं दोस्तों, लेकिन ये Zakir Naik जैसे लोग History को दरकिनार कर देते हैं क्योंकि इनकी History पाँच सौ सत्तर ईस्वी से शुरू होती है। पाँच सौ सत्तर ईस्वी से पहले उनको बात ही नहीं करनी, उनको मतलब ही नहीं, अरे मतलब ही नहीं यार, मतलब ही नहीं। पाँच सौ सत्तर ईस्वी के पहले क्या हुआ, हमें क्या करना, घंटा फर्क नहीं पड़ता हमें, ऐसा ये लोग जो है आ, करते हैं, ऐसा रिएक्शन देते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको बता दिया कि ये जो दावा कर रहा है Zakir Naik, Bhagoda Zakir Naik के हर एक बच्चा जो पैदा होता है वो मुसलमान होता है, ये भाई किस लॉजिक से है मुझे कोई समझा दो। एक लॉजिक तो हमारे हिंदुस्तानी भाई और मेरे चालीस हज़ार सब्सक्राइबर्स दे ही देंगे कि यार पैदा होते समय तो पूरा होता है, फिर बाद में आधा हो जाता है वगैरह वगैरह। लेकिन हम एक, अगर हम एक आंकड़े के आधार पर चलें, History के आधार पर चलें, तो मैंने आपको बता दिया है कि क्या सच्चाई है। और यहाँ पर ऐसे Zakir Naik जैसे भगोड़ों को जो है, मैं सही बताऊं तो मैं असल में वो सब शब्द में बोलना नहीं चाहता यहाँ पे, क्योंकि ये वीडियोस में कई रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, नहीं तो बैन भी हो जाता है, नहीं तो आपको मोनेटाइजेशन बंद हो जाता है, नहीं तो वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं जो कुछ भी बोलना चाह रहा हूँ आप समझ रहे हो, beep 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 मैं नहीं बोल पा रहा हूँ।
लेकिन आप समझ गए होंगे। तो मैंने जो लॉजिक दिया है वो लॉजिक जो है सॉलिड है और एकदम लॉजिकल है, और इसके लिए मैं आप लोगों को जो है ये कहूँगा कि ये लॉजिक आप ज़रूर वायरल करिए, फैलाइए। आप वीडियो निकाल के फेसबुक पे जहाँ चलाना है चलाइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बात पहुँचाइए। आने वाले वीडियोस में मैं आपको आगे की भी जानकारी ऐसे ही देता रहूँगा और अब मैं रेगुलर वीडियो बनाऊँगा। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।